Dear student, हमने अपनी पुरानी क्लासेस में देखा था, vibration की डेफिनेशन को समझा था, उसके बाद हमने कुछ टर्मिनोलॉजी समझी थी। अब हम धीरे-धीरे vibration की मैथमेटिक्स की तरफ बढ़ रहे हैं। Vibration को हमने थ्योरेटिकली पूरी तरीके से समझ लिया है कि भैया any to and fro motion about mean equilibrium position is vibration. किसी सिस्टम को अगर उसकी इक्विलिब्रियम से डिस्टर्ब कर दें, जो vibration वो एग्जीक्यूट करेगा उसकी frequency को मैं Natural Frequency बोलूंगा, ठीक है। Any to and fro motion भी बोल दिया मैंने, मुझे ये भी समझ में आ गया, मैंने टर्मिनोलॉजीज भी देख ली, मैंने डिग्री ऑफ फ्रीडम भी समझ लिया कि for example that pendulum is moving only single direction, और एक spring mass system अगर है, अभी मैंने वर्ड यूज किया स्प्रिंग, धीरे धीरे हम इसमें आगे बढ़ेंगे। Spring word use बहुत जरूरी है vibration में, बट अभी उसका टाइम नहीं आया है। After that mathematical understanding of the vibration कि कैसे किसी vibration के मोशन को रिप्रेजेंट किया जाए, उसके बाद मैं उस पर पहुंचूंगा। तो आज का टॉपिक है मेरा Simple Harmonic Motion. अभी तक मैंने जो लास्ट क्लास में टर्मिनोलॉजीज देखी थी वो पीरियोडिक मोशन देखा। Any motion which repeats after a fixed interval of time is termed as periodic motion, and simple harmonic motion is the simplest form of periodic motion, ठीक है, which repeat itself after a fixed interval of time, and the vibrations are simple harmonic motions. बहुत अच्छी बात। अब मैं जो to and fro motion बोल रहा हूं, उस to and fro motion को बोल रहा हूं मैं, they are just like simple harmonic motion. तो Simple Harmonic Motion मुझे पता होना चाहिए, उससे रिलेटेड मैथमेटिक्स पता होनी चाहिए, तभी मैं vibration को समझ पाऊंगा और उसको रिप्रेजेंट कर पाऊंगा, ठीक है। अभी तक की जो कहानी हुई है वो ये है कि any to and fro motion about mean equilibrium position is termed as vibration. फिर मैंने उसको बोल दिया कि periodic motions and simple harmonic motions are the simplest example of periodic motion which repeats after a fixed interval of time, ठीक है। जो भी सर्कुलर फंक्शंस हमारे होते हैं उन्हीं को रिप्रेजेंट कर देते हैं हम साइन और कॉस से। तो Simple Harmonic Motion को मैं सर्कुलर फंक्शन से करूंगा, that is sine और कॉस, क्योंकि उनका जो ग्राफ होता है that is equivalent, दोनों एक्सिस के अबाउट इक्विवेलेंट होता है और वो Simple Harmonic Motion को रिप्रेजेंट करता है। तो अभी हम लोगों ने जो Simple Harmonic Motion देखा था, बस उसको अब अपन रिप्रेजेंट करना है, और जो जितनी हम लोगों ने टर्मिनोलॉजीज देखी थी वो भी अब हम इस डायग्राम की हेल्प से समझेंगे। अभी तक मैंने ये देख लिया था कि जो भी हार्मोनिक मोशंस हैं उनको मैं सर्कुलर फंक्शन से साइन और कॉस से रिप्रेजेंट कर रहा हूं, ठीक है। और जो पीरियोडिक मोशन है मेरा वो इसी का मतलब सिंपलेस्ट uh, फॉर्म है, simple harmonic motion is the simplest form of periodic motion, ये बात भी मैंने देख ली थी, ठीक है। बट ये वाइस वर्सा काम नहीं करता, मतलब जो every simple harmonic motion is periodic ये तो है, but vice versa is not possible. तो vice versa is not possible in that case, ठीक है। ये हो now this this point up to that point that is pi, क्योंकि ये साइन कर्व है, और यहां तक again pi and so on. अगर इस कर्व को मैं और आगे बढ़ाऊं तो दिस इज अगेन पाई, ठीक है। तो this is the curve x, x curve की इक्वेशन है, ये हो जाएगा x जो कि टाइम का फंक्शन है, एंड that is theta. जब हम साइन कर्व करते हैं थीटा, और पूरी vibration में theta that is equals to omega times of t, ठीक है। जैसा इसको सिंपली हम समझे, ओमेगा टी क्यों लिखा है, क्यों? क्योंकि velocity that is equals to distance upon में टाइम और डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम। जो वेलोसिटी है वो क्या होती है, दैट इज डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम, डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम। तो वेलोसिटी ये किसके केस में बोल रहा हूं मैं, लीनियर के केस में बोल रहा हूं, और साइन दैट इज एंगुलर, तो साइन तो velocity angular velocity, now angular velocity जिसको मैं रिप्रेजेंट करूंगा ओमेगा से। अगर बात एंगुलर वेलोसिटी की हो रही है तो जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो भी एंगुलर डिस्प्लेसमेंट होगा, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। अगर एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है that is represent by theta per unit time, so theta equals to omega t. पूरे vibration में हम theta equals to omega t लेकर चलेंगे। ये मुझे क्लियर हो गया क्योंकि साइन की इक्वेशन है, that is all, ठीक है। यहां से मैं देख रहा हूं that is the curve of x, जो कि Simple Harmonic Motion को रिप्रेजेंट करने का तरीका है, that is pi, that is pi. अब इसमें जरा हम ये देखें that to complete one cycle जो टाइम रिक्वायर्ड है उसको मैं क्या बोल रहा हूं, टाइम पीरियड। सो इस पूरी साइकिल का जो टाइम पीरियड है वो time period is capital T, and the maximum displacement is your amplitude capital X, the maximum amplitude is capital X, ठीक है। तो जो पीरियोडिक मोशन को मैं Simple Harmonic Motion में बोल रहा हूं, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट इज amplitude, दोनों साइड क्योंकि कर्व इक्विवेलेंट होता है दोनों एक्सिस के अबाउट, तो that x is also equals to that x, ठीक है, that is amplitude. So amplitude क्या हो गया, x. T that is time period, तो टी अगर टाइम पीरियड है तो frequency क्या हो जाएगी, Frequency क्या हो जाएगी, वन अपॉन में टी, क्योंकि एक साइकिल को कंप्लीट होने में time T and number of cycle per unit time, so one upon में टी, एक साइकिल हो रही है कितने टाइम में, टी टाइम में, दैट इज वन अपॉन में टी और इसकी यूनिट्स हो गई हर्ट्ज, ठीक है। और जब मैं इसको, ये जो frequency को मैं एंगुलर frequency ओमेगा में कन्वर्ट करूंगा तो दैट इज, आप कह सकते हो रेडियन पर सेकंड की अगर मैं बात करूं, omega is in radian per second, और अगर मैं हर्ट्ज की बात करूं तो ये वाली frequency वन अपॉन में टी, तो दो यूनिट यूज कर रहा हूं मैं, radian per second and that hertz. तो यहां से मुझे ये चीज समझ में आ गई है कि डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, displace maximum displacement is amplitude. ये साइन कर्व है जो कि एक Simple Harmonic Motion को रिप्रेजेंट कर रहा है। एक साइकिल को कंप्लीट होने में टाइम कितना लग रहा है, टू पाई लग रहा है यहाँ पर, pi and pi, that is two pi. So जो टाइम पीरियड है that is equals to two pi by omega, ठीक है। रेडियन पर सेकंड है, रेडियन पर सेकंड ऊपर गया, टू पाई एंगल, एंगल की यूनिट क्या हो गई, रेडियन। जरा यहां पर देखें, T that is equals to two pi by omega, so इसकी यूनिट क्या हो गई, रेडियन पर सेकंड, और टू पाई क्योंकि एंगल है तो ये क्या हो जाएगा, रेडियन, तो रेडियन और रेडियन चले गए, सेकंड ऊपर पहुंच गया, टाइम की यूनिट क्या हो गई, second. And in that case when frequency की बात करेंगे तो one by T, one by T that is equals to omega upon में टू पाई, व्हेन ओमेगा अपॉन में टू पाई, और ये किस में हो गया, omega is equals to two pi F, तो omega equals to two pi F. Omega किस में है, रेडियन पर सेकंड में, अगर ओमेगा रेडियन पर सेकंड में है तो एफ किस में हो जाएगा, हर्ट्ज में हो जाएगा। So these are some basic termino basic formula and terminology जो कि फ्रिक्वेंटली हम यूज करेंगे। तो यहां से मुझे frequency को हर्ट्ज में आना चाहिए, frequency को मुझे रेडियन पर सेकंड में आना चाहिए, और मुझे टाइम टाइम पीरियड का पता होना चाहिए। So this is all about your simple harmonic motion. Thank you.